हो जाएए तैयार, क्यूंकि शुरू हो रहा है IPL का तियोहार जी हाँ, दुनिया की सबसे काम्याब T20 क्रिकेट लीग के नए सीजन का आगाज होने वाला है दुनिया भरके क्रिकेट फैन्स पूरे साल इस पल का बेसबरी से इंतिजार करते हैं जब उनके सूपर स्टार खिलाडी अपनी टीम के लिए IPL खिताब जीतने के लिए जद्दो जहत करते दिखाई देते हैं तो देर किस बात की? चलिए आपको बताते हैं इस लीग के उन टॉप पाच भारतिये खिलाडियों के बारे में जिन पर सब की निगाहें तिकी होंगी एक बेहत भयानक कार दुरगटना के कारण रिशब पंच पिछले 15 मैनों से क्रिकेट से दूर रहें लेकिन क्रिकेट के लिए अपने जुनून की खातिर उन्होंने अविश्वस्निये रूप से अपनी फिटनेस पर काम किया नतीजा आईपियल 2024 संस करण के लिए उन्हें फिट घोशित कर दिया गया है 2023 में नौवे स्थान पर रही दिल्ली टीम के हौसले अपने कप्तान की वाप्ती से बुलंद जरूर होंगे पंच के रूप में दिल्ली को पिछले सीजन ना केवल उनके कप्तान की कमी खली बलकि उन्हें अपने सबसे भरोसे मन बल्लेबाज से भी हाथ दोना पड़ा आपको बता दे बाएं हाथ का ये बल्लेबाज दिल्ली टीम के तिहास में सबसे ज़ादा रन बनाने वाला खिलाड़ी है और उनकी मौजूदगी दिल्ली की टीम को और भी मजबूत बनाती है पिछली सीजन में रिंकू सिंग कोलकाता के सबसे सफल खिलाडी और लीग के शायद बेस्ट फिनिशर रहे थे गुजरात के खिलाफ आकरी ओवर में यश दयाल की गेंदों पर लगाए गए उनके पात छक्को ने कोलकाता को जो हैरे तंगेज जीत दिलाई उसे कोई भी भूल लही सकता IPL में करिश्माई प्रदर्शन के बाद रिंकू ने अंतर राष्टी इस्तर पर भी अपना जल्वा बिखेरा और भारत की T20i टीम का एहम हिस्सा बन गए आपको बता दे कि 2023 संसकरण में रिंकू सिंग लगबग 150 की स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करते हुए मधिक्रम में सबसे जादा रन बनाने वाले बल्लेबाज थे और कोलकाता की सबसे भरोसेबंद बल्लेबाज से इस सीजन भी टीम को कुछ ऐसे ही प्रदर्शन की उम्मीद होगी IPL इतिहास के शायद सबसे बड़े ट्रेड की बदौलत हार्दिक पंडिया की मुंबई इंडियन्स में वापसी हुई और वो भी बतौर कप्तान ऐसे में कप्तान के रूप में इस स्टार ओल राउंडर पर इस सीजन सब की निगाहें टिकी होंगी हार्दिक पंडिया कभी भी जिम्मेदारी से मूह नहीं मोडते हैं और कप्तानी में उनका खेल और भी जादा निखर कराता है ऐसे में ये देखना दिल्चस्प होगा कि मुंबे इंडियन्स की कप्तान बदलने की रन नीती क्या और कितना रन लाती है आईपेल के सर्वस्रेश्ट खिलाडियों की बात हो और किंग खोली का जिक्र ना हो ये तो नामुम्किन सा है विराट के करियर में ऐसा पहली बार हुआ है जब वो क्रिकेट से काफी समय से दूर है ऐसे में इस आईपेल सीजन में बैंगलूरू के पहले मुकाबले के लिए फैन्स को विराट कोली का बेसबरी से इनतजार होगा विराट कोली की गिंती आईपेल इतिहास के सबसे महान बल्ले बाजों में की जाती है सीजन गर सीजन उन्होंने कई रिकॉर्ड तोड़े हैं और कई बनाए हैं आईपेल के फॉरण बार T20 वर्ल्ड कप है ऐसे में कोली अपने बल्ले का दम दिखा कर ये साबित करने को बेताब होंगे कि छोटे फॉर्मेट में भी उनका कोई सानी नहीं है और अब बारी है ड्रेटेस्ट ओफ ओल टाइम महेंदर सिंग धूनी की दोनी को लेकर सबसे मज़िदार बात ये है कि जब वो मैदान पर उतरते हैं तो ऐसा लगता है उनकी बड़नी ओम ठम सी गई है हर साल ऐसा लगता है शायद ये उनका आखरी सीजन हो पर थाला अगले सीजन में मैदान में उतर कर सबको अपना कायल बना लेते हैं हाल के वर्षों में धूनी ने भले ही बल्ले से कुछ खास योगदान नहीं बिया हो लेकिन पिछले सीजन उन्होंने दिखाया कि उनकी नेत्रत रूशमता चेनने के लिए कितनी महत्रकून है टीम के हर किलाडी से बैस निकालने की उनकी काभीलियत उने बाकी सभी कप्तानों से अलग बनाती है तो क्या आईपेल ट्रॉफी जीतने का छपका जड़ पाएंगे माही वेल माही है तो मुम्किन है दुनिया की सबसे बड़ी इटी ज्वेंटी लीग